Hello friends, welcome back to my channel allaboutjobs में। फ्रेंड्स, आज का जो वैकेंसी वो PSPCL की तरफ से निकल कर आ रही है, जिसमें असिस्टेंट इंजीनियर पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है। सो ये फ्रेशर्स इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल है, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 139 है, जिसमें आप लोगों को पैकेज 13 लाख पर एनम मिल जाएगी। तो eligibility criteria, selection procedure and application procedure सब कुछ मैं वीडियो में आगे जाकर डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, लास्ट तक देखिएगा। तो नेक्स्ट चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि Punjab State Power Corporation Limited की तरफ से निकल कर आ रही है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि आप लोगों को आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ थोड़ा सा शेयर भी कर दिया करो यार, ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रखिए जॉब के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो स्टार्ट करते डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक परमानेंट जॉब है, कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल या तो टेम्पोररी जॉब नहीं है। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 8 जुलाई 2023 से और इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और एप्लीकेशन फीस सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है 27 जुलाई 2023। डिटेल्स पोस्ट की बात करें तो फ्रेंड्स, यहीं पर असिस्टेंट इंजीनियर पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, जिसमें असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए 125 नंबर ऑफ वैकेंसीज है और असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए 14 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। टोटल कुल मिला के 139 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। वैकेंसीज का जो ब्रेकअप है वो यहीं पे मेंशन है, तो आप लोग आपके हिसाब से चेक कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग का सिलेक्शन यहीं पे हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद इनिशियली 3 इयर्स के लिए आप लोग को प्रोबेशन पीरियड पे रखा जाएगा और 3 साल प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद आप लोग को परमानेंट कर दिया जाएगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो फ्रेंड्स, यहीं पे फर्स्ट असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए, जिसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स डिसिप्लिन में से 4 साल का बीटेक किए हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ इसमें अप्लाई करने के लिए आपके बीटेक में मिनिमम 60% मार्क्स होनी चाहिए। नेक्स्ट असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए, जिसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में से 4 साल का बीटेक किए हो तो उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और उसके साथ इसमें अप्लाई करने के लिए आपके बीटेक में मिनिमम 60% मार्क्स होनी चाहिए। उसके साथ साथ इसमें अप्लाई करने के लिए पंजाबी लैंग्वेज पे नॉलेज मैंडेटरी है। उसके अलावा इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग गेट 2023 पे क्वालिफाई किए हो तो ही इसके एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। जो लोग गेट 2022 या तो उसके पहले क्वालिफाइड है वो लोग इसके एलिजिबल नहीं है, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप लोग आपके बीटेक में फाइनल सेमेस्टर का जो एग्जाम है वो दे चुके हो, बट अगर आप लोग का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तब भी आप लोग इसके एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें आप लोग का पे स्केल 59,900 से लेके 1,89,800 रहेगी और उसके साथ साथ आप लोग को अलाउंसेस और बेनिफिट्स वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा।
और सब कुछ ऐड करने के बाद आप लोगों को टोटल CTC 13 lakhs per annum मिल जाएगी। एज लिमिट की बात करें तो फ्रेंड्स यहीं पे अप्लाई करने के लिए जनरल और EWS candidates के लिए एज लिमिट 18 ईयर्स लेके 37 ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग SC, ST, OBC, PWD और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस में आपके गेट 2023 का जो मार्क्स है उसके बेसिस पे आप लोग को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्ट लिस्ट होते हो तो उसके बाद आप लोग को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट होने के बाद आप लोग का सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। इसमें कोई भी इंटरव्यू वगैरह नहीं रखा गया है। अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए शॉर्ट लिस्ट होते हो तो उस केस में आप लोग को ईमेल या तो नोटिस के थ्रू पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों का सिलेक्शन यहीं पे हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद इनिशियली एक साल के लिए आप लोगों को ट्रेनिंग पीरियड पे रखा जाएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए आप लोग को इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी वेबसाइट में विजिट करके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो फ्रेंड्स यहीं पे जनरल, OBC और EWS candidates के लिए 1416 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है और SC, ST and PWD candidates के लिए 885 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है। एप्लीकेशन फ़ी आप लोगों को ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाते हो तो उस टाइम आप लोग को कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। उसके अलावा अगर आप लोग का कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग इसी मेल आईडी पे कांटेक्ट करके आप लोगों का डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स एक ही इसका complete details notification. I hope आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का PDF Telegram channel पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक और इसमें अप्लाई करने का लिंक आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.